कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। आज हम चीज़ें जो बनाते हैं और चीज़ें करते हैं उन सभी टॉपिक को कवर करेंगे। उसमें जो हमारा मुख्य टॉपिक होगा वो पदार्थ होगा। पदार्थ क्या होती है, इसकी आवश्यकता क्या है और इसके पृथक्करण को आज हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम किससे, आपके पदार्थ से। चीजें हम कैसे बनाते हैं ये हमारा मुख्य टॉपिक है और इसके अंतर्गत हम क्या करेंगे, इसके अंतर्गत हम पदार्थ मैटर को समझेंगे कि आखिर मैटर होता क्या है। तो आप सभी को पता है कि आप इस विश्व में या अपने आसपास जितनी भी चीजों को देखते हैं जिसमें क्या होता है, एक क्षेत्रफल होता है, उसका अपना भार होता है, तो वो सभी किसकी श्रेणी में आते हैं, वो सभी आपके पदार्थ की श्रेणी में आते हैं। चाहे ये आपका एक पेन हो, चाहे वो बॉटल हो, चाहे आपका फोन हो, ये सभी क्या होंगे, आपके पदार्थ होंगे। तो अगर हम इसके डेफिनेशन की बात करें तो विश्व की प्रत्येक वस्तु जिस भी सामग्री से बनी हो, चाहे वो किसी भी चीज से बनी हो, तो यदि वो स्थान घेरती है और जिसका द्रव्यमान होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम पदार्थ कहते हैं। निश्चित रूप से प्रत्येक पदार्थों के आकार, आकृति और बनावट में अंतर होता है, किंतु ये सभी क्या होते हैं, पदार्थ के अंतर्गत ही आते हैं। पदार्थ दिखने में अलग हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि उनका आकार अलग होता है, उनका भार अलग हो, उनका कह सकते हैं हम क्षेत्रफल अलग हो, तो ये सारी चीजें अलग होने के बावजूद ये सभी क्या कहलाते हैं, पदार्थ कहलाते हैं। अगर वो स्थान घेर रहे हैं तो वो क्या कहलाएंगे, पदार्थ कहलाएंगे। तो ये क्या हो गया, हमारे मैटर का डेफिनेशन हो गया, परिभाषा हो गया। आगे बढ़ेंगे, अगला है पॉइंट, इस धरती पर उपस्थित वे सभी चीजें, यहाँ तक कि एक पानी के बूंद से लेकर एक रेत का कण भी क्या है, पदार्थ की श्रेणी में आता है। अब इससे आप समझ चुके होंगे कि अगर पानी का एक बूंद भी है ना, वो भी क्या होगा, हमारे पदार्थ की श्रेणी में आएगा। भले जब हम पदार्थों का प्रकार समझेंगे तो वो द्रव्य में आएगा, लेकिन वो भी क्या एक प्रकार का पदार्थ है। तो चाहे वो पानी का एक बूंद हो या हमारे रेत का एक कण ही क्यों ना हो, तो ये सभी क्या होंगे, आपके पदार्थ में ही आएंगे। क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे। वातावरण में प्रत्येक वस्तु पदार्थ से बनी हुई है। पॉइंट टू बी नोटेड, यहाँ पर क्या है, वातावरण में प्रत्येक पदार्थ या वस्तु पदार्थ से बनी हुई है या पदार्थ है। आप अपने चारों तरफ नजर घुमा कर देखें तो वस्तुएं दिखाई देती हैं, वो जिस सामग्री से बनी हुई है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम पदार्थ कहते हैं। ये हो गई हमारे पदार्थ की परिभाषा। और कुछ हम इसको समझ सकते हैं। पदार्थ हमें तीन फॉर्म में देखने को मिलता है। एक सॉलिड फॉर्म में देखने को मिलता है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम ठोस कहते हैं। दूसरा किस फॉर्म में देखने को मिलता है, दूसरा हमें ये लिक्विड फॉर्म में देखने को मिलता है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम द्रव्य कहते हैं। और तीसरा आपका किस फॉर्म में मिलता है, गैस के फॉर्म में मिलता है, और इसे हम क्या, गैस ही कहते हैं। ठीक है, तो पदार्थ हमें मेनली तीन उसमें देखने को मिलता है। एक चौथा स्तर प्लाज्मा का होता है जो एक कतरे की तरह होता है। ठीक है, तो ये भी एक पदार्थ की अवस्था है। आ-, आगे बढ़ते हैं। पदार्थ के गुण की अगर हम बात करें, प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर की हम बात करें तो क्या-क्या इसकी प्रॉपर्टीज है। तो इसका प्रॉपर्टीज है कि पदार्थ के कण बहुत छोटे-छोटे होते हैं जिसकी कल्पना भी नहीं हम कर सकते। आप लोग परमाणु, अणु ये सभी चीजें पढ़े होंगे ना, बिल्कुल ये पदार्थ के सबसे छोटी इकाइयों में से एक है। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, किंतु पदार्थ की अवस्थाओं के आधार पर यह रिक्त स्थान अलग-अलग रूपों में देखने को मिलता है। ठोस में कम होता है, द्रव में रिक्त स्थान ज्यादा होता है और गैस में बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। अगर आपने अणु परमाणु पढ़ा होगा, आप, अ, इलेवन ट्वेल्थ में जब आप केमिस्ट्री पढ़ रहे होगे, इवन सिक्स सेवन एट क्लास में भी ये बेसिक चीजें आपने देखा होगा, तो ये उसी की बात कर रहा है। जैसे यह रिक्त, रिक्त स्थान ठोस, द्रव, गैस में देखने को मिलता है। ठीक है, गैस में क्या होता है, सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, द्रव में थोड़ा कम और ठोस में सबसे कम देखने को मिलता है। हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर ठोसों के बीच अगर परमाणु है तो उसमें गैप कितना होगा, बस इस तरह से रहता है। ठीक है, ये क्या हो गया आपका, हम मान सकते हैं ये ठोस हो गया।
ये क्या हो गया आपका? ठोस हो गया, ठीक। अब हम बात करते हैं किसकी? अब हम बात करते हैं द्रव की। द्रव में क्या होगा? थोड़ा सा गैप ज्यादा होगा, ठीक है, थोड़ा गैप हमें ज्यादा देखने को मिलेगा। ये आपका क्या हो गया? द्रव हो गया। अब हम किसकी बात करते हैं? अब हम इसी की बात करते हैं गैस की। गैस की अगर हम बात करें तो गैस में गैप क्या होगा? ज्यादा देखने को मिलेगा। ये क्या है आपका? गैस है। तो ऐसे ही हम समझने का प्रयास करेंगे। पदार्थ के कण निरंतर क्या होते रहते हैं? गतिशील होते हैं। और पदार्थ के कणों के बीच में एक आकर्षण बल होता है जिसकी वजह से पदार्थ के कण एक दूसरे को क्या करते हैं? आकर्षित करते हैं, उन्हें अट्रैक्ट करते हैं। क्लियर हुआ? हमें पदार्थ ही समझना है। अगर हम पदार्थों के वर्गीकरण की बात करें, अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर की बात करें तो इन्हें हम दो रूपों में देख सकते हैं। कौन-कौन से? तो सबसे पहले हम भौतिक देख सकते हैं। इसका भौतिक जो होता है वर्गीकरण कैसा होता है और रासायनिक वर्गीकरण कैसा होता है ये हम देख सकते हैं। तो पहला हो गया आपका भौतिक और दूसरा हो गया रासायनिक। अगर हम भौतिक की बात करें तो भौतिक रूप से पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से? तो याद रखिएगा तीन भाग कौन-कौन से हैं। पहला है आपका ठोस, दूसरा है आपका द्रव और तीसरा आपका गैस। और रासायनिक रूप से पदार्थ को दो भागों में बांटा गया है। पहला है आपका शुद्ध पदार्थ और दूसरा है मिश्रण। शुद्ध पदार्थ किसे कहते हैं? जो एक ही कह सकते हैं तत्वों से मिलकर बने होते हैं। लेकिन मिश्रण जो होते हैं उसमें आपको कई सारे कारक देखने को मिलेंगे। हम इसे और ज्यादा डीप में पढ़ेंगे, अभी एक इंट्रो के लिए आप समझ सकते हैं। आगे बढ़े तो हम पाते हैं, अगर हम भौतिक आधार पर बात करें तो भौतिक आधार पर पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया है। तो सबसे पहला जो भाग है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम सॉलिड कहते हैं, जिसे हम ठोस कहते हैं। ऐसे पदार्थ जिसका आयतन व आकार दोनों ही निश्चित होता है उसे ठोस कहते हैं। याद रखिएगा, अगर आप नमक को उठाकर, जैसे आपने नमक को क्या किया है, कटोरी में रखा है, फिर उस नमक को उठा के अगर आप प्लेट में रखते हो या आप ग्लास में रखते हो या थाली में रखते हो, तब भी जो ठोस का आकार होगा और भार होगा वो क्या होगा, बिल्कुल सेम होगा। तो यहाँ पर उसी की बात हो रही है कि इसका आयतन व आकार क्या होता है, निश्चित होता है, इसे हम ठोस कहते हैं। ये परिभाषा हुई। जैसे शक्कर, लोहा, ये शक्कर है आपका, शक्कर, लोहा, सोना, चांदी, नमक आदि। ठीक है, जैसे ये क्या हो गया, ये आपका नमक हो गया। आप नमक को किसी भी बर्तन में डालिए ये वैसा ही रहेगा, इसका शेप नहीं बदलेगा। ये क्या हो गया, ये आपका शक्कर हो गया, ठीक, ये आपका शक्कर हो गया, इनका भी शेप नहीं बदलेगा। ये आपका चांदी हो गया, ये आपका सोना हो गया, ये सभी क्या है, सॉलिड मैटर है, ठीक है, सोना, और ये क्या हो गया आपका लोहा हो गया। क्लियर हुआ? तो ये हमारे ठोस का क्या हो गया, एग्जाम्पल हो गया, ये सॉलिड मैटर हो गया। अब आगे बढ़ेंगे, हम दूसरा प्रकार देखेंगे। बहुत ज्यादा आपके CTET में एकदम डीप में सवाल नहीं करता है, लेकिन इंट्रो के रूप में आपसे ये सवाल कर सकता है, क्योंकि पदार्थ आपके सिलेबस में दिया हुआ है तो आपको इतनी जानकारी होनी जरूरी है। बात करें ठोस के गुण की, ठीक है, अभी हम ठोस की बात कर रहे हैं, सॉलिड की बात कर रहे हैं, तो प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स की हम बात करें तो याद रखिएगा यहीं से सवाल बनते हैं आपका। अगर एग्जामिनर सवाल घुमाएगा तो यहीं से सवाल बनेंगे और ये आपके और भी एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, तो ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करें इसके प्रॉपर्टीज की, तो इसके कणों के बीच आकर्षण बल अधिक होता है। याद रखिएगा ठोसों के बीच क्या होता है, आकर्षण बल अधिक होता है, तभी तो इसके कण बहुत ज्यादा क्या होते हैं, पास पास होते हैं। अगर इनके बीच आकर्षण बल अधिक होगा तभी तो ये क्या होंगे, बहुत ज्यादा पास पास होंगे। क्लियर हुआ? जिसकी वजह से ये कण क्या होते हैं, पास पास होते हैं। इसका आयतन और आकार निश्चित होता है, संपीड्य गुण ना के बराबर होता है। संपीड्य का मतलब होता है जिसे हम दबा सकें, ठीक है। जैसे हम, आप कोई पत्थर ले लीजिए, आप उसको ऐसे दबाएंगे तो दबेगा क्या? आप सोना को ऐसे दबाएंगे हाथ से तो दबेगा क्या? आप नमक को ऐसे दबाएंगे तो दबेगा क्या? तो ये क्या होते हैं, संपीड्य, असंपीड्य होते हैं। याद रखिएगा ठोस में क्या क्वालिटीज होती हैं, ये असंपीड्य होते हैं, मतलब इसे दबाया नहीं जा सकता, ठीक है। जब तक इसे हम टेम्परेचर में नहीं रखेंगे, जब तक इसे हम हाई टेम्परेचर नहीं देंगे, तो आप नॉर्मल टेम्परेचर में नहीं दबा सकते। जैसे मान लेते हैं ये, इसे मैं दबा रही हूँ तो क्या दब रहा है? नहीं। तो ये क्या है आपका सॉलिड है। इसके कणों के बीच रिक्त स्थान बहुत कम होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर रिक्त स्थान है क्या, बहुत कम है, ना के बराबर है, इसीलिए क्या होते हैं, ये ठोस होते हैं। क्लियर हुआ? तो हमने अभी क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा कि पदार्थ की परिभाषा को हमने समझा, फिर पदार्थों को हम रासायनिक और भौतिक आधार पर वर्गीकृत किए। भौतिक आधार पर हमने देखा कि जो हमारे पदार्थ होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, द्रव, गैस, सॉलिड, लिक्विड और आपका गैस। फिर हमने देखा कि रासायनिक रूप से भी पदार्थ दो रूपों में देखा जाता है, एक तो शुद्ध पदार्थ और एक मिश्रित पदार्थ। तो अभी हम सबसे पहले क्या देख रहे थे, अभी हम सबसे पहले ठोस देख रहे थे। हमने देखा कि ठोस में रिक्त स्थान बहुत कम होता है, इसके जो कण होते हैं बहुत ज्यादा पास-पास होते हैं और ये असंपीड्य होते हैं, या इसमें संपीड़न जो होता है वो ना के बराबर होता है। क्यों? क्योंकि ये इन्हें दबाया नहीं जा सकता। फिर हमने देखा कि और इसका आयतन और आकार क्या होता है, निश्चित होता है, तभी तो ये क्या कहलाते हैं, ठोस कहलाते हैं। तो ये हो गई हमारी ठोस की बात। अब अगला हम समझेंगे अच्छा, ये कुछ एग्जाम्पल है, आप बहुत अच्छे से इस इमेज के थ्रू देख सकते हैं। आप यहाँ सामने जितनी भी चीजों को देख रहे हैं ये सभी किसके एग्जाम्पल है, ये आपके ठोस का एग्जाम्पल है। चाहे आप ये सभी चीजें देख लें, चाहे आप ये देख लें, ठीक है, ये आपके ठोस के एग्जाम्पल है। यहाँ पास आइसक्रीम एक अपवाद है, लेकिन तब भी हम आइसक्रीम को कह सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में भी कह सकते हैं और ठोस में तो नहीं कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका ये वाला जो पोर्शन है, अगर ये हल्का ठोस होता है, बहुत ज़्यादा, मतलब ठोस की भी ना अपने अपने क्वालिटीज़ होते हैं, एक बोलते हैं ना अच्छी क्वालिटी वाला ठोस और एक कम क्वालिटी वाला, तो ये सभी क्या है आपके ठोस हैं, ठीक है। सिलेंडर हो गया, ये सब ना एक्चुअली ये ना इमेज के थ्रू क्या दिखाना चाहता है कि आपको मैटर को बताना चाहता है कि आप इन्हें, ये आपका बंटी है, आप बंटी कंचा जिसे कहते हैं, बचपन में खेला करते थे, तो ये यही सब चीजें हैं। बर्फ सबसे अच्छा एग्जाम्पल है पदार्थ का। बर्फ को आप तीन रूपों में देख सकते हैं, या कह सकते हैं हम वाटर। वाटर ना किसी भी पदार्थ का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल, क्योंकि ये हमें तीनों फॉर्म में देखने को मिलता है। वाटर जो होता है, अगर हम इसे नॉर्मल टेम्परेचर में देखें तो ये क्या होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, द्रव अवस्था में होता है। जब इसे हम क्या कहते हैं, आ, कम टेम्परेचर में एकदम रखते हैं, ठीक है, जब हम इसे जमाते हैं ठंड में, ये क्या होता है, जम जाता है, ठोस का रूप ले लेता है। लेकिन जब यही क्या होता है, भाप के रूप में उड़ने लगता है, गैस बनने लगता है। तो वाटर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। क्लियर हुआ? तो ये एक इमेज था। अब हम दूसरी अवस्था की बात करते हैं, द्रव अवस्था, लिक्विड स्टेट। ऐसा पदार्थ जिसका आयतन तो निश्चित होता है परंतु आकार निश्चित नहीं होता है। परिभाषा को याद रखिएगा, ठोस का क्या था, आयतन निश्चित था लेकिन आकार भी निश्चित था, और यहाँ पर आयतन तो निश्चित है लेकिन आकार निश्चित नहीं है। अब एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं। अब देख लीजिए यहाँ पर पानी का शेप क्या है, इस रूप में है, ठीक है, पानी का शेप ऐसा है, लेकिन जब मैं इसको क्या करूंगी, थाली में डालूंगी तो इसका शेप क्या हो जाएगा, आकार बदल जाएगा, लेकिन पानी तो उतना ही रहेगा जितना है। जैसे मान लेते हैं एक लीटर तो पानी नहीं है, मान लेते हैं आधा लीटर पानी है, अगर हम उसे क्या करते हैं, कटोरी, कटोरी में तो नहीं होगा, गंजी में अगर रखते हैं तो वो उसी शेप में हो जाएगा, फिर ग्लास में रखते हैं तो शेप चेंज हो जाएगा। लेकिन ठोस में ऐसा होता था क्या? नहीं, ठोस में ऐसा नहीं होता था। भले उसका आयतन चेंज नहीं होगा लेकिन आकार चेंज हो जाएगा। तो पहली विशेषता क्या हो गई द्रव अवस्था की? तो पहली विशेषता ये हो गई द्रव अवस्था की कि इसका आयतन तो निश्चित रहता है किंतु इसका आकार निश्चित नहीं होता है। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? द्रव अवस्था की। द्रव को जिस भी पात्र में डाला जाता है वह उसका आकार ग्रहण कर लेता है। क्लियर हुआ? उदाहरण के लिए जल, दूध, तेल और पारा। हम सभी क्या करते हैं, जब हम तत्व पढ़ते हैं तो हम सभी ने धातु, जब धातु पढ़ते हैं तो पारा क्या है, एक अपवाद है। हम पढ़ते हैं ना कि सभी धातुएं क्या होते हैं, ठोस होते हैं, लेकिन पारा क्या है, एक अपवाद है। हर जगह आपको ना कोई ना कब कोई अपवाद देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर पारा भी क्या है, एक अपवाद है।
ये क्या है आपका पारा का इमेज है, ये क्या है आपका ऑयल है, ये क्या है आपका मिल्क है और ये आपका वाटर है। तो ये सब क्या है आपके द्रव का या लिक्विड स्टेट के एग्जाम्पल है। आगे बढ़ेंगे, चलिए द्रव पदार्थ के भी गुण देख लेते हैं। लिक्विड जो मैटर है उसकी क्या क्वालिटीज है ये समझ लेते हैं। अब देखिए यहाँ पास आप देख सकते हैं ये सभी क्या है, ये सभी कण है। देखिए ये थोड़ा सा क्या है डिस्टेंस में है, ये सभी क्या है थोड़ा डिस्टेंस में है। लेकिन अगर यही ठोस होते तो ठोस में क्या होता था, ये एकदम पास पास में होते थे। जैसे हम बड़ा इमेज ले लेते हैं, ठीक है, ये क्या होते थे ऐसे पास पास होते थे ठोस में। लेकिन यहाँ पास देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पास बहुत दूर दूर है। तो ये क्या है हमारा द्रव है। द्रव पदार्थ का आयतन निश्चित होता है परंतु आकार अनिश्चित होता है। ये इसका क्या हो गया, पहला क्वालिटी हो गया, पहला गुण हो गया। दूसरे गुण की हम बात करें तो इसके कणों के बीच आकर्षण बल ठोस के अपेक्षा कम होता है। ठोस में जो आकर्षण बल होता है वो क्या होता है, बहुत ज्यादा अधिक होता है, तभी इसके जो कण होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ज्यादा पास पास होते हैं। लेकिन आपके जो द्रव होते हैं उसमें आकर्षण बल ज्यादा होता है लेकिन ठोस से कम होता है। क्लियर हुआ? तो ये उसी की बातें कर रही हैं, जिसकी वजह से कणों के बीच रिक्त स्थान अधिक होता है। किसके अपेक्षा, ठोस के अपेक्षा। याद रखिएगा सबसे कम रिक्त स्थान ठोस में होगा, फिर उससे कम रिक्त स्थान आपके द्रव में होगा और सबसे ज्यादा रिक्त स्थान आपके गैस में होगा। तो ये हो गई हमारी द्रव अवस्था की बातें। तीसरी जो अवस्था है वो है गैस अवस्था, जिसे हम कहते हैं गैस स्टेट। अब इसकी हम बात करें तो ऐसा पदार्थ जिसका ना तो कोई आयतन निश्चित होता है और ना ही आकार निश्चित होता है। आयतन भी कोई निश्चित नहीं होता, ना कोई आकार होता है, तो इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, गैस कहते हैं। तो हमने फिर एक बार हम लोग रिवीजन करते हैं। हमने ठोस में क्या पढ़ा था, हमने ठोस में देखा था कि ठोस का आयतन और आकार निश्चित होता है। द्रव में आयतन तो निश्चित होता है किंतु आकार निश्चित नहीं होता है। क्यों? क्योंकि द्रव को हम जिस पात्र या बर्तन में डालते हैं वो उसी का शेप धारण कर लेता है, उसी का आकार धारण कर लेता है। और अगर हम गैस की बात करें तो ना तो इसका आकार निश्चित होता है ना तो इसका आयतन निश्चित होता है। एग्जाम्पल के लिए ऑक्सीजन, ठीक है, आपका O2, हाइड्रोजन है ना, आपका H2 और नाइट्रोजन आपका N2। यहाँ पर इमेज भी आप देख सकते हैं, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, और ऐसे कई ऐसे गैस हैं जो हमारे गैस अवस्था के बढ़िया एग्जाम्पल हैं। अब गैसीय पदार्थों के भी गुण देखेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ गैसेस सब्सटेंस की हम देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए अणु में हमने क्या देखा था, जस्ट यहाँ पर हम देखे थे, ये देखिए यहाँ पास देखिए कणों के बीच का गैप यहाँ पास का देखिए और कणों के बीच का गैप यहाँ पास का देखिए, यहाँ पर गैप बहुत ज्यादा दिख रहा है ना, तो ये क्या है, हमारा गैस की अवस्था है, ठीक है, ये गैस है। तो इसमें क्या होते हैं, कण बहुत ज्यादा दूर दूर होते हैं। अगर इसकी प्रॉपर्टीज की हम बात करें तो हमने देखा कि इसका ना तो आकार और आयतन दोनों अनिश्चित होता है, इनमें संपीड्य गुण होते हैं, इनके कानों के बीच, कानों, कानों नहीं, यहाँ पर कणों होगा, ठीक है, सुधार लेंगे इसको, इनके कणों के बीच रिक्त स्थान, इनके कणों के बीच रिक्त, रिक्त स्थान बहुत अधिक होता है, कणों के बीच आकर्षण बल ही बहुत ही कम होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जो आपके गैस होते हैं उनके बीच आकर्षण बहुत कम होता है, याद रखिएगा। जब अट्रैक्शन कम होगा, आकर्षण कम होगा, तो चीजें क्या होती हैं, दूर दूर होती हैं, ठीक है, फैली हुई होती हैं, डिस्टेंस में होती हैं। तो यही हाल गैस का है। इसमें क्या होता है, आकर्षण बल कम होता है, इसीलिए इसके जो कण होते हैं वो दूर दूर होते हैं। लेकिन आपके जो द्रव थे उनमें थोड़ा आकर्षण बल था तो थोड़ा पास थे, ठोस में बहुत ज्यादा था इसलिए वो बहुत ज्यादा पास थे। अब हम बात करेंगे तत्व की। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनर आपसे सवाल करता है, समझेंगे तत्व, क्योंकि अगर आप पदार्थ पढ़ रहे हैं तो आपको ये पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि तत्व क्या है। उससे पहले एक बार हम पिछला जो क्लास देखे हैं उसको हम एक बार फिर देख लेंगे। चलिए एक बार फटाफट देख लेते हैं। हमने ये देखा कि पदार्थ की तीन अवस्था होती है, किस आधार पर, भौतिक आधार पर। पहला हमने देखा ठोस, द्रव, गैस। ठोस में क्या होता है, ठोस में आकार और आयतन दोनों निश्चित होता है। द्रव में आयतन तो निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता है। गैस में ना तो आयतन निश्चित होता है ना तो आकार निश्चित होता है। फिर हमने देखा कि ठोस में जो होता है रिक्त स्थान बहुत कम होता है और गैस में बहुत ज्यादा अधिक होता है और द्रव में थोड़ा कम होता है। तीसरी चीज हमने देखा कि ठोस में आकर्षण बल सबसे अधिक होता है जिसके कारण इसके कण बहुत ज्यादा पास-पास होते हैं। द्रव में आकर्षण बल ठोस की अपेक्षा थोड़ा कम होता है इसलिए इसके जो कण हैं वो थोड़ा दूर रहते हैं। साथ ही गैस में आकर्षण बल नहीं होता है, ना के बराबर होता है और होता भी है तो बहुत कम होता है। तो ये चीजें हमने देखा। साथ ही हमने देखा कि ठोस असंपीड्य होता है, इसे दबाया नहीं जा सकता है। और द्रव में क्या करता है, आप इसे दबा सकते हैं लेकिन ये पता नहीं चलता, लिक्विड फॉर्म में होता है। तो असंपीड्य का गुण याद रखिएगा, ठीक है। ये सारी चीजें हो गई। यहाँ से सवाल, अब चूंकि आपके बुक में दिया है एनसीईआरटी में आप पदार्थ पढ़ते हैं, उसमें आप पदार्थों का पृथक्करण करते हैं, तो पदार्थों का पृथक्करण पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पदार्थ है क्या। तो ये हम समझ लिए। अब हम समझेंगे कि तत्व क्या होता है। तत्व याद रखिएगा ये पदार्थ का ही एक रूप है। जब कोई पदार्थ एक ही आ, कह सकते हैं परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। जब आप तत्व और यौगिक पढ़ेंगे तो दोनों में आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। यौगिक में क्या होता है, जस्ट उल्टा होता है। तो अभी तत्व याद रखिएगा, तत्व वे सभी पदार्थ होते हैं जो एक ही परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं।
समझने का प्रयास करेंगे, एग्जाम्पल हम देखेंगे। चलिए यहाँ पर एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले इसका डेफिनेशन हम समझ लेते हैं। केवल एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बनने वाले पदार्थ को तत्व कहते हैं। दिमाग में एक बार बैठा लीजिए, बहुत इजी होगा। जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो एक कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ मैं ये कर जाऊंगी या कर जाऊंगा। ठीक है, तो याद रखिएगा तत्व किसे कहते हैं, जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं, चाहे वो आपका सोना हो, सोना जो होता है, गोल्ड जो होता है, ये एक ऐसा मेटल होता है जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है, और आपका चांदी है वो भी एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। ठीक है, ये क्लियर हुआ। ऑक्सीजन में क्या है, ऑक्सीजन में भी सेम परमाणु है, हाइड्रोजन में भी सेम परमाणु है, लेकिन अगर हम वाटर की बात करें तो क्या ये सेम परमाणु है इसमें? नहीं, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन देने को, देखने को मिल रहा है। ये तो अपनी बात हुई, पर अगर तत्व की बात हुई तो तत्व का इतना याद रखिएगा कि जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं उन्हें हम तत्व कहते हैं। यौगिक किसे कहते हैं? अब हमने क्या पढ़ा, हमने तत्व तो पढ़ लिया, हम समझ गए कि तत्व किसे कहते हैं, जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने होते हैं उन्हें हम तत्व कहते हैं। अब यौगिक किसे कहते हैं, यौगिक समझेंगे हम। यौगिक जब दो या दो से अधिक तत्व एक दूसरे से रासायनिक अभिक्रिया करके, याद रखिएगा जब तत्व क्या होते हैं, एक दूसरे से रासायनिक अभिक्रिया करके जब जुड़ते हैं तो वह एक नया पदार्थ बनाते हैं जिसे यौगिक कहा जाता है। याद रखिएगा जल, अभी हम पढ़ रहे थे जल किसका एग्जाम्पल है, तो जल आपका H2O यौगिक का एग्जाम्पल है। आपका अमोनिया जिसे हम NH3 कहते हैं, ये भी किसका एग्जाम्पल है, आपकी यौगिक का एग्जाम्पल है। कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें CO2 जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन दोनों है। शर्करा का भी वही हाल है। जब आप वो पढ़ते हैं, जब आप प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया पढ़ते हैं तो लास्ट में आप देखते हैं C six H twelve O six, तो ये सभी आप चीजें पढ़ते हैं। तो ये सभी क्या है, आदि यौगिकों के कुछ उदाहरण है। क्लियर हुआ? तो याद रखिएगा तत्व और यौगिक में क्या अंतर है, तो तत्व वे पदार्थ हैं जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं, जबकि यौगिक जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में रासायनिक क्रिया करके किसी नए पदार्थ का निर्माण करते हैं उसे हम यौगिक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका वाटर जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों होता है, आपका कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन दोनों होता है, अमोनिया जिसमें आपको NH3 होता है जिसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दोनों देखने को मिलता है। ठीक, तो हमने तत्व और यौगिक को समझा।
अब बात करते हैं हम मिश्रण। मिश्रण भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, बस ऐसा नहीं है कि आपने एनसीईआरटी में देखा पदार्थों का पृथक्करण और आप पढ़ना शुरू कर दिए, आपको वो सभी चीज़ों को कवर करना होगा जो उससे रिलेटेड हो। आपने पदार्थों का पृथक्करण पढ़ लिया, लेकिन अचानक एग्जामिनर ने पदार्थ क्या होता है पूछ दिया, या प्रकार पूछ दिया, या तत्व क्या होता है, यौगिक क्या होता है, मिश्रण क्या होता है, अगर आपको ये नहीं पता होगा फिर लगता है कि क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस आ गया है। ऐसा नहीं होता है, वो एग्जामिनर बस इर्द गिर्द सवाल करता है। चलिए बात करते हैं मिश्रण की। क्या होता है मिश्रण? तो मिश्रण वह पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से प्राप्त होता है, मिश्रण कहलाता है। जैसे हवा, मिट्टी आदि। याद रखिएगा मिश्रण क्या होता है, भले ही इसमें दो या दो से अधिक पदार्थ होते हैं या तीन चार पदार्थ भी होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, एक निश्चित मात्रा में होते हैं। नाम से स्पष्ट हो रहा है मिश्रण। मिश्रण में क्या होंगे, चीजें मिश्रित में होंगी लेकिन एक निश्चित अनुपात में होगा। तो ये क्या हो गया, मिश्रण का एक परिभाषा हो गया। याद रखिएगा वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से प्राप्त होता है मिश्रण कहलाता है, जैसे हवा, मिट्टी आदि। मिश्रण के अगर हम प्रकार की हम बात करें, इसके टाइप्स की हम बात करें, तो मिश्रण को हम क्या कहते हैं, मिश्रण को हम दो भागों में विभाजित करते हैं। और रही बात परिभाषा की, तो हमने देखा कि जब हम दो या दो से अधिक पदार्थों को क्या करते हैं, एक निश्चित मात्रा में मिलाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, मिश्रण कहते हैं। और प्रकार हमने देखा कि प्रकार जो होता है मिश्रण का वो दो प्रकार का होता है, ठीक है। और मिश्रण, ये मिश्रण है और ये मिश्रण के प्रकार हैं। इसमें भी क्या होंगे, दो या दो से अधिक तत्व होंगे और इसमें भी दो या दो से अधिक तत्व होंगे। इसी के आधार पर मिश्रण को दो भागों में बांटा गया है, एक तो समांगी मिश्रण और एक है आपका विषमांगी मिश्रण। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से बन जाता है, एक बार समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं सजाती मिश्रण, जिसे हम समांगी मिश्रण भी कहते हैं। तो उसका मिश्रण समान, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, समांगी मतलब क्या होगा, समान। इसका मिश्रण समान प्रवस्था पदार्थों का संगठन है, जैसे नमक घटकों की एक समान संरचना है। जैसे आप आयोडीन को देख सकते हैं, इसकी संरचना क्या है, बिल्कुल सेम है, एकदम सेम है। तो ये क्या है, आपके समांगी या सजाती मिश्रण का एक एग्जाम्पल है। समांगी मिश्रण के कुछ उदाहरण हैं चीनी का घोल, नमक का घोल, कॉपर सल्फेट का घोल, समुद्री जल, शराब और पानी का मिश्रण, पेट्रोल और तेल का मिश्रण, सोडा वाटर, ये सभी क्या होते हैं, एक निश्चित अनुपात में होते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं।
अच्छा हाँ, और एक चीज और याद रखिएगा, समांगी मिश्रण में क्या होता है, एकदम विलय होते हैं, एकदम मिश्रित होते हैं, मतलब अलग-अलग दिखाई नहीं देते हैं। लेकिन विषमांगी मिश्रण में ना चीजें अलग-अलग दिखाई देती हैं। जैसे ये क्या है आपका, ये ऑयल था और ये वाटर था। अब ये दोनों आपस में घुले हुए हैं क्या? नहीं, ये अलग-अलग दिख रहे हैं ना, तो यही अलग-अलग रूपों में दिखना इसका क्या कहलाता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है। परिभाषा देखेंगे, इसके द्रव्यमान जैसे रेत और पानी के माध्यम से एक समान संरचना वाले नहीं होते हैं। यह मिश्रण विभिन्न प्रवस्था पदार्थों का संगठन है। जल और तेल का मिश्रण एक विषमांगी मिश्रण है। इसका अर्थ क्या है कि ये सेम संरचना वाले नहीं होते हैं, ये आपस में बहुत ज्यादा घुलनशील नहीं होते, अलग से पता चलते हैं। लेकिन आप बाकी चीजों का एग्जाम्पल देखोगे ना, जैसे शक्कर का घोल, नमक का घोल, तो एक लगते हैं ना, कहीं से अलग नहीं लगते हैं, एकदम मिल जाते हैं एक दूसरे में। तो वो क्या हो गया आपका, समांगी मिश्रण हो गया। और ये नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, विषमांगी तेल और पानी का मिश्रण सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। ठीक, विलयन, विलयन भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विलयन का जो टॉपिक है वो हम नेक्स्ट कक्षा में कवर करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।